हे गाइस, आज अपन जिस गाड़ी की बात करने वाले हैं ना, वो इंडियन मार्केट में एसयूवी गाड़ियों का किंग है। ये गाड़ी जब इंडियन मार्केट में आई थी तो आते ही इंडिया की most selling compact SUV vehicle बन गई। और आज की डेट में भी अगर आपको इस गाड़ी का ब्लैक कलर लेना है तो एटलीस्ट छः से आठ महीने की वेटिंग लगती है। That's right guys, I am talking about the new Creta facelift 2023। अब न्यू facelift में काफ़ी ज़्यादा नई शानदार चीज़ें आने वाली हैं, जैसे कि रहेगा आपका फ्रंट फेशिया, मतलब फ्रंट लुक पूरा चेंज हो गया है। न्यू अलॉय व्हील्स देखने मिल जाएंगे, एडास जैसे शानदार फीचर्स देखने मिलेंगे और एक न्यू 1.5 लीटर का टर्बो चार्ज पेट्रोल इंजन भी देखने मिल रहा है। तो अब बात करते हैं इस गाड़ी के लुक्स में क्या-क्या चेंजेस आने वाले हैं। गाड़ी तो पहले बात बहुत ही ज़्यादा एग्रेसिव लुक के साथ आएगी। ये गाड़ी कई बार इंडियन रोड पर स्पॉट करी है कैमोफ्लाज में। गाड़ी का जो फ्रंट है ना, उसमें पूरी नई ग्रिल देखने मिलेगी जो कि ग्लॉसी कलर की होगी। थ्री डायमंड कटेड शेप के डीआरएल्स देखने मिलेंगे और न्यू डबल प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स देखने मिल जाएंगे। डबल प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स के जस्ट नीचे आपको देखने मिलेगा आपका फॉग लैम्प्स का पोजीशन और वही आपके कन्वर्ट हो जाएंगे इंडिकेटर्स। फ्रंट में आपको एक एडास का रेडार देखने मिल जाएगा और सामने की तरफ आपको बढ़िया सिल्वर एक्सेंट में ग्रिल देखने मिल जाएगी, जो कि मेरे ख्याल से पर्सनल स्पीकिंग काफ़ी ज़्यादा शानदार दिख रही है। चला जाए इस गाड़ी की साइड प्रोफाइलिंग के ऊपर तो साइड प्रोफाइलिंग में आपको न्यू 17 इंच के डायमंड कटेड अलॉय व्हील्स देखने मिल जाएंगे। ऊपर की तरफ आपको बढ़िया रूफ रेल्स और पैनारोमिक सनरूफ का ऑप्शन देखने मिलेगा। इस गाड़ी में आपको मोनोटोन और डुअल टोन दोनों ही पेंट देखने मिलेंगे। बैक साइड की बात करूं तो अनफॉर्चुनेटली इस गाड़ी के बैक साइड में कोई भी चेंज देखने नहीं मिलेगा। ऊपर की तरफ आपको शार्क फिन एंटीना देखने मिलेगा, नीचे की तरफ आपको buffed up bumper silver accent में देखने मिलेगा, रियर पार्किंग सेंसर्स और रियर कैमरा देखने मिल जाएंगे। साइड में एक और बात बताऊं तो जो आपके मिरर्स रहेंगे उनके जस्ट नीचे आपको कैमरा देखने मिलेगा, जिससे इस गाड़ी के अंदर आपको 360 डिग्री कैमरा का ऑप्शन देखने मिलता है। अदरवाइज इस गाड़ी के बैक साइड के लुक में कोई ज़्यादा चेंजेस देखने नहीं मिल रहा है। मैक्सिमम लुक चेंज इस गाड़ी के फ्रंट में ही दिया गया है। अब चलते हैं इस गाड़ी के इंटीरियर प्रोफाइल के। इंटीरियर प्रोफाइल में भी आपको काफ़ी ज़्यादा शानदार चीज़ें अपडेट्स में देखने मिलेंगी। One of the first thing रहेगी इस गाड़ी का न्यू इंटीरियर कलर, जैसे कि आपको एक Hyundai Alcazar में देखने मिलता है, इस गाड़ी में भी आपको देखने मिलेगा अब एक न्यू टैन कलर, एक ब्लैक कलर और एक वाइट कलर का इंटीरियर। इंटीरियर में स्क्रीन में कोई चेंजेस नहीं आए हैं। अभी भी आपको एक 10.25 इंच का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम देखने मिलता है, एक फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने मिलेगा, three spoke steering wheel with steering mounted control देखने मिल जाएगा, फ्रंट वेंटिलेटेड सीट्स देखने मिल जाएंगी, automatic climate control, inbuilt air purifier और wireless charging port, C type charging port और यूएसबी चार्जिंग पोर्ट जैसे शानदार ऑप्शंस देखने मिलेंगे। बट अनफॉर्चुनेटली अगर आप इस गाड़ी के लोअर मॉडल जो कि ई एक्स मॉडल है आप उसमें जाएंगे तो उस गाड़ी में आपको कुछ नहीं मिलता है। इवन आपको इंफोटेनमेंट सिस्टम भी देखने नहीं मिलता है और टॉप एंड मॉडल्स में आपको मैक्सिमम चीज़ें सारी देखने मिलती हैं।
बैक साइड की बात करूँ तो आपको हल्का फुल्का ग्लॉसी इंटीरियर देखने मिलेगा। पीछे की तरफ आपको एक 12 वोल्ट का चार्जिंग पोर्ट देखने मिल जाएगा और आपका जो एयर क्वालिटी लेवल है उसका भी एक साइन पीछे की तरफ देखने मिल जाएगा। वही कंपैरिजन में जो उसका कॉम्पिटिटर है किया सेल्टोस, उसका इंटीरियर इस गाड़ी से फार बेटर मुझे लगता है, क्योंकि उस गाड़ी के अंदर आपको एक प्रॉपर लग्जरी इंटीरियर जैसी फीलिंग आती है और उस गाड़ी की build quality as a interior काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। अब बात करते हैं इस गाड़ी की इंजन प्रोफाइल के ऊपर। इंजन प्रोफाइल में अनफॉर्चुनेटली आपको इस गाड़ी में हाइब्रिड इंजन देखने नहीं मिलेगा। अगर इस गाड़ी में हाइब्रिड इंजन देखने मिलता तो वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग पॉइंट हो जाता है इस गाड़ी का सेलिंग। बट लेकिन आपको एक न्यू चीज़ देखने मिल रही है जो कि है आपका एक 1.5 लीटर का टर्बो चार्ज पेट्रोल इंजन। ये सेम इंजन है जो कि आपको देखने मिल रहा था न्यू Hyundai वरना में। ये प्रोड्यूस करेगा आपकी 156 bhp की, साथ ही साथ 252 Nm का टॉर्क। इसकी पेयरिंग होगी आपके एक six speed manual gear box के साथ और एक न्यू DCT gear box के साथ जो कि और भी शानदार है। इस गाड़ी में दूसरे ऑप्शन रहेंगे आपका एक 1.5 लीटर का नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन जो कि 114 bhp की पावर बना रहा है और 144 Nm का टॉर्क बना के दे रहा है। और नेक्स्ट ऑप्शन रहेगा इंडिया का one of the most reliable engine माना जाने वाला 1.5 लीटर का diesel engine. That's right guys, अभी भी इस गाड़ी में आपको डीजल इंजन देखने मिलेगा। जहां सारी गाड़ियां डीजल इंजन बंद कर रही है, Hyundai अभी भी अपना डीजल इंजन लाते जा रही है जो कि आपको देगा 113 bhp की पावर, साथ ही साथ 250 Nm का टॉर्क। इन दोनों की पेयरिंग होगी आपकी एक six speed manual gear box और एक six speed automatic gear box के साथ। सेफ्टी फीचर्स की बात करूं तो इस गाड़ी में आपको एडास देखने मिल जाएगा जो कि आजकल मैक्सिमम गाड़ियों में देखने मिलने लगा है। अब इस गाड़ी की एनकैप रेटिंग भी फाइव स्टार की रहेगी, जैसे कि वरना की बढ़ाई गई थी। और सिमिलरली इस गाड़ी में भी आपको छः airbag on standard model देखना ज़्यादा आसान रहेगा। सो ऑल ओवर गाड़ी काफ़ी अपडेट हो गई।